सुरासम्पूर्णकलशं रुधिराप्लुतमेव च दधाना हस्तपद्माभ्यां कूष्माण्डा शुभदास्तु मे। राधे राधे जी। चौथे नवरात्र की आप सबको ढेर सारी शुभकामनाएं। मेरी मैया शेरों वाली है, करे भक्तों की रखवाली है। सब भक्तों मिलकर, सब भक्तों मिलकर जय बोलो, शेरा वाली की जय बोलो। नाम जो अम्बे रानी का मन से प्राणी गाएगा, उसका बेड़ा भवसागर से पल भर में तर जाएगा। लाज रखती है भक्तों की, बिन मांगे ही सब पाएगा, और सच्चे मन ये लखा जो जयकार बुलाएगा। कहिए जय माता दी, लिखिए जय माता दी। भक्तों, हमेशा की तरह जय माता दी लिखकर कमेंट सेक्शन को भर दें और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यही अवसर है, अभी सब्सक्राइब कर दें। जय maa kushmanda की। माता शैलपुत्री ब्रह्मचारिणी चंद्रघंटा कुष्मांडा। नवरात्रि में चौथे दिन देवी को माँ कुष्मांडा के रूप में पूजा जाता है। जब सृष्टि नहीं थी, चारों तरफ अंधकार ही अंधकार था, तब इन्हीं देवी ने अपने ईषत् हास्य से, अर्थात अपनी मंद मंद हल्की हंसी के द्वारा ब्रह्मांड की रचना की थी। इसलिए इन्हें सृष्टि की आदि स्वरूपा या आदि शक्ति कहा गया है। maa kushmanda ने ब्रह्मांड के अंधकार को दूर कर तीन दिव्य देवियां और अन्य देवताओं की रचना की। दुर्गा सप्तशती के अनुसार माँ दुर्गा अपने कुष्मांडा अवतार से बेहद प्रसन्न थी। देवी कुष्मांडा का रूप धारण करने के बाद वे सूर्य के मूल में रहने लगी। इसका तात्पर्य यह है कि maa kushmanda एकमात्र ऐसी देवी हैं जो सूर्य के मूल में रहती हैं, जहां से वे संपूर्ण सौर मंडल को नियंत्रण करती हैं। देवी का वास सूर्य मंडल के भीतर लोक में है। सूर्यलोक में रहने की क्षमता केवल इन्हीं में है, इसलिए इनके शरीर की कांति और प्रभा भी सूर्य की भांति ही दैदीप्यमान है। इन्हीं के तेज से दसों दिशाएं आलोकित हैं। ब्रह्मांड की सभी वस्तुएं और प्राणियों में इन्हीं का तेज व्याप्त है।
maa kushmanda ki katha ऐसे समय में शुरू होती है जब कुछ भी नहीं था। सारा ब्रह्मांड खाली था, जीवन का कोई संकेत नहीं था और हर जगह अंधकार व्याप्त था। अचानक दिव्य प्रकाश की एक किरण दिखाई दी और धीरे-धीरे सब कुछ रोशन कर दिया। प्रारंभ में यह दिव्य प्रकाश निराकार था और इसका कोई विशेष आकार नहीं था। हालांकि जल्द ही यह एक स्पष्ट आकार लेने लगा और आखिरकार इसने एक दिव्य स्त्री का रूप ले लिया। यह दिव्य स्त्री ब्रह्मांड की पहली माता माँ कूष्मांडा थी। माँ कूष्मांडा ने अपनी मंद मुस्कान से ब्रह्मांड का उत्पादन कर अंधेरे पर कब्जा कर लिया। माँ कूष्मांडा ने इसे प्रकाश के साथ बदल दिया और इस ब्रह्मांड को एक नया जीवन दिया। जल्द ही उन्होंने सूर्य, ग्रहों, सितारों और आकाश गंगाओं का निर्माण करके स्वयं को सूर्य के केंद्र में बैठाया। वे सूर्य की किरणों के माध्यम से सभी जीवित प्राणियों को जीवन प्रदान करती हैं। भगवान सूर्य सृष्टि को जीवन देते तो हैं, परंतु maa kushmanda ही भगवान सूर्य की शक्ति का स्तोत्र है। उनके बिना सूर्य की प्रकाश और ऊर्जा मंद हो जाएगा और सूर्य धीरे-धीरे दूर होता जाएगा और शक्तिहीन हो जाएगा। इसके बाद maa kushmanda ने तीन दिव्य देवियां बनाई जो हमारे ब्रह्मांड के पहले प्राणी भी थे। उन्होंने अपने माथे पर केंद्रीय नेत्र का उपयोग कर महालक्ष्मी देवी को उत्पन्न किया। अपने बाएं नेत्र से महाकाली को उत्पन्न किया और दाएं नेत्र से महासरस्वती देवी को उत्पन्न किया। बाद में देवी महाकाली ने एक पुरुष और एक स्त्री को जन्म दिया। पुरुष का नाम भगवान शिव और स्त्री का नाम माँ सरस्वती था। इसी प्रकार देवी महालक्ष्मी ने भी एक पुरुष ब्रह्मदेव जी और एक स्त्री देवी लक्ष्मी को जन्म दिया। maa kushmanda ने तब देवी महासरस्वती का दर्शन किया, जिन्होंने एक पुरुष और एक स्त्री को जन्म दिया था। पुरुष का नाम भगवान विष्णु जी और स्त्री का नाम माँ शक्ति था। इसके बाद maa kushmanda ने ब्रह्मदेव जी को माँ सरस्वती, भगवान विष्णु जी को माँ लक्ष्मी और भगवान शिव जी को साथी के रूप में माँ शक्ति प्रदान की।
संस्कृत भाषा में कूष्मांडा को कुम्हड़ कहते हैं। दरअसल कुष्मांड एक कंपाउंड वर्ड है, कु ऊष्मा अंडा। कु यानी छोटा सा, ऊष्मा यानी गर्माहट या उष्णा और अंडा यानी कि अंडा। तो कूष्मांडा का अर्थ बना छोटा सा गर्म लौकिक अंडा, जो हमारा यूनिवर्स है। यह कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि ब्रह्मांड के रूप में कद्दू माता को भोग में लगाया जाता है। माना जाता है कि maa kushmanda एकमात्र देवी हैं जो आठ सिद्धियां और नौ निधियों को अपने साधक को दे सकती हैं। माँ कूष्मांडा जग सुखदानी, मुझ पर दया करो महारानी। पिंगला ज्वालामुखी निराली, शाकंबरी माँ भोली भाली। लाखों नाम निराले तेरे, भक्त कई मत वाले तेरे। भीमा पर्वत पर है डेरा, स्वीकारो प्रणाम ये मेरा। माँ की आठ भुजाएं हैं, अतः ये अष्टभुजा देवी के नाम से भी विख्यात है। इनके सात हाथों में क्रमशः कमंडल, धनुष, बाण, कमल पुष्प, अमृतपूर्ण कलश, चक्र तथा गदा हैं। आठवें हाथ में सभी सिद्धियों और निधियों को देने वाली जपमाला है। इनका वाहन सिंह है। maa kushmanda आसानी से छोटे से छोटे सेवा और भक्ति से भी प्रसन्न होने वाली है। वे ही अपने भक्तों को अष्ट सिद्धियां और नौ निधियां दे सकती हैं। maa kushmanda की उपासना से भक्तों के समस्त रोग शोक मिट जाते हैं। इनकी भक्ति से आयु, यश, बल और आरोग्य की वृद्धि होती है। चतुर्थी के दिन maa kushmanda की आराधना की जाती है। इस दिन साधक का मन अदाहत चक्र में अवस्थित होता है। आराधना योग्य यह श्लोक सरल और स्पष्ट है। या देवी सर्वभूतेषु माँ कूष्मांड रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। माँ कूष्मांडा पूजा शुरू होती है कलश पूजा से। कलश के देवी देवताओं की पूजा करें। कूष्मांडा देवी का विग्रह या तस्वीर स्थापित कर पंचामृत से नहलाएं और गुलाबी वस्त्र पहनाएं और स्वयं आप भी गुलाबी वस्त्र पहनकर पूजा करें तो उत्तम होगा। कूष्मांडा पूजा में अगरबत्ती, धूप और दूर्वा से करें, ये माता को बहुत पसंद है। kushmanda mantra 108 बार जाप करें। ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडायै विच्चे, ओम कूष्मांड देव्याय नमः। भोग में माता को दूध या दही अर्पित करें। उन्हें कद्दू का हलवा बहुत पसंद है तो कोशिश करें उन्हें कद्दू का हलवा अर्पित करने को। घर के सभी सदस्यों को भोग बांटने के बाद दान भी करें, इससे माता प्रसन्न होती हैं।
शास्त्र और पुराणों के अनुसार कूष्मांडा पूजा के अनंतर भगवान शिव जी और ब्रह्मदेव की पूजा करनी चाहिए। इसलिए ये दो मंत्र भगवान शिव जी के लिए ओम नमः शिवाय और ब्रह्मदेव के लिए ओम खम ब्रह्मा अठारह बार जाप करें। इसके अनंतर उनके ध्यान मंत्र, स्तोत्र, आरती और कवच पठन करने से और अधिक लाभ मिलता है। आइए सुनें माँ कूष्मांड ध्यान मंत्र। वंदे वांछित कामार्थे चंद्रार्धकृत शेखराम सिंहरूढ़ा अष्टभुजा कूष्मांडा यशस्विनीं भास्वर भानुनिभाम अनाहत स्थितां चतुर्थ दुर्गा त्रिनेत्रां कमंडलुचाप बाण पद्मसुधा कलश चक्र गदा जपवटीधरां पटांबर परिधानां कमनीयां मृदुहास्या नानालंकार भूषितां मंजीरहार केयूर किंकिणी रत्नकुंडल मंडितां प्रफुल्ल वंदनां चारु चिबुकां कांतकपोलां तुंगकुचां कोमलांगी स्मेरमुखी श्रीकंठी निम्ननाभि नितंबनीम। अब माँ कूष्मांडा का स्तोत्र पाठ। दुर्गति नाशिनी त्वं हि दरिद्रादि विनाशिनीं जयंदा धनदा कूष्मांडे प्रणमाम्यहम्। जगन्माता जगत्कर्त्री जगदाधार रूपिणीं चराचेश्वरी कूष्मांडे प्रणमाम्यहम्। त्रैलोक्य सुंदरी त्वं हि दुःखशोक निवारिणीं परमानंदमयी कूष्मांडे प्रणमाम्यहम्। अब माँ कूष्मांडा का कवच। हंसरय में शिर पातु कूष्मांडे भवनाशिनीं हसलकरीं नेत्रे च हसरौश्च ललाटकं कौमारी पातु सर्वगात्रे वाराही उत्तरे तथा पूर्वे पातु वैष्णवी इंद्राणी दक्षिणे मम दिगिद्विक्षु सर्वत्रैव कूम्बीज सर्वदावतु। अब वीडियो के अंतिम भाग में सुनते हैं maa kushmanda की आरती। चौथा जब नवरात्र हो कूष्मांडा को ध्याते, जिसने रचा ब्रह्मांड यह पूजन है। आद्य शक्ति कहते जिन्हें अष्टभुजी है रूप, इस शक्ति के तेज से कहीं छाव कहीं धूप। कुम्हड़े की बलि करती है तांत्रिक से स्वीकार, पेठे से भी रीझती सात्विक करे विचार। क्रोधित जब हो जाए यह उल्टा करे व्यवहार, उसको रखती दूर माँ पीड़ा देती अपार। सूर्य चंद्र की रोशनी यह जग में फैलाए, शरणागत की मैं आया तो ही राह दिखाए। नवरात्रों की माँ कृपा कर दो माँ, नवरात्रों की माँ कृपा कर दो माँ। जय माँ कूष्मांडा मैया, जय माँ कूष्मांडा मैया।
भक्तों, यह है maa kushmanda की कथा। आशा है आपको आज की हमारी यह प्रस्तुति अच्छी लगी। जय माता दी लिखकर इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। navdurga की अन्य कथाएं, दुर्गा सप्तशती के अध्याय और आध्यात्मिक वीडियोस पाने के लिए कृपया हमारे यूट्यूब चैनल PAVITRA VACHAN को सब्सक्राइब कर हमसे बने रहिएगा। अब मुझे अनुमति दीजिए, जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में। जय माता दी।